चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं super commando ध्रुव की कॉमिक QUIZ MASTER का दूसरा भाग। और ये पहेली मैं इसलिए हल नहीं कर पा रहा क्योंकि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, बल्कि सच तो यह है कि क्रॉसवर्ड पर जो जो लाइनें लिख कर आ रही हैं मुझे वे भी पहले से पता है, उनके जवाब भी। और वो इसलिए क्योंकि मैं आदमी हूँ QUIZ MASTER टीटो का, जो इस वक्त क्रॉसवर्ड साइन के कंट्रोल रूम में मौजूद है। वेरी गुड, अब दूसरी लाइन टाइप करो, दाएँ से बाएँ, नंबर चौथा, आखिरी लाइन। और इसके डिस्प्ले होने के साथ साथ मेरा आदमी सही शब्द भरे हुए क्रॉसवर्ड को ले जाएगा, ले आएगा। फिर उसे पांच लाख का पहला इनाम भी दे देना और बाकी सारे इनाम भी, दूसरे, तीसरे और चौथे इनाम, क्योंकि इस क्रॉसवर्ड को और कोई तो हल नहीं कर पाएगा। कुल इनाम की रकम हुई दस लाख। बॉस बॉस, ये रहा सही सही भरा हुआ क्रॉसवर्ड। लो आ गया इस महीने का विजेता। अब दो इसे दस लाख रुपए। अ- अजीब आदमी हो तुम, क्लू वाले बाक भी तुम नहीं बनाए और जवाब भी तुमने ही दे दिया, और फिर इनाम मांगते हो। अच्छी लूट है। ताड़ लूट, हमको लुटेरा बोलता है। ये पैसे तो हमने इनाम में जीते हैं। ला दस लाख से भरा ब्रीफ केस इधर दे। इसको जीतना नहीं, चीटिंग करना कहते हैं टीटो, बेईमानी करना। आ गया super commando ध्रुव। हाँ मैं आ गया और तुम्हारे भागने का चांस चला गया। अरे भागेगा कौन, अभी तो तुमसे बहुत सारी पहेलियां बुझवानी है। अच्छा बताओ, मरकर इंसान कहाँ जाता है? और जवाब की मुझे जल्दी नहीं है, कभी सपने में आकर बता जाना, बता जाना, क्योंकि तुम्हारा हाड़ मांस का बदन तो अब बचेगा नहीं। तर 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 तर। आह, टप। जहां तक भाग सकता है भाग ले टीटो, देखते हैं दस सेकंड में तो कितनी दूर भाग सकता है। तड़ाक, क्योंकि इतना ही समय लगेगा मुझे तेरे आदमियों को बेहोश करने के बाद तुझ तक पहुंचने में। ओ तुम तो फास्ट फॉरवर्ड में काम करते हो, अब तो मैं पकड़ा जाऊंगा, बचने का कोई रास्ता नहीं है, पर मैं जिंदा पकड़ा नहीं जाऊंगा, सुसाइड कर लूंगा, आत्महत्या। अरे अरे, ये तो सचमुच नीचे कूद गया। पर बाहर जाते ध्रुव को सच्चाई का पता चल गया। ओह, इसने पहले से ही भागने का रास्ता तैयार कर रखा था। पुताई करने वाले और ऊंची इमारतों की खिड़कियां साफ करने वाले जिस यंत्र इसके फोल्ड का प्रयोग करते हैं, उसे इसने पहले से ही लटका रखा था और अब उसी से उतर कर भाग रहा है। लेकिन इस बार मैं तुमको भागने नहीं दूंगा। हट। हा, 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 हा। मुझे बचाने वाले बहुत लोग हैं ध्रुव, बताओ इंसान किसके आगे झुक जाता है? QUIZ MASTER भीड़ को चीरता हुआ उस सबवे की तरफ भाग रहा है। मुझे उसे रोकना होगा क्योंकि उस सबवे से पांच रास्ते अलग अलग दिशाओं में निकलते हैं। अगर ये सबवे में घुस गया तो ना जाने किस दिशा में निकलेगा, फिर मैं इसे ढूंढ नहीं पाऊंगा।
पी QUIZ MASTER भाग नहीं पाया, लेकिन ध्रुव उसे पकड़ भी नहीं पाया। हा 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 ये मज़ा तुझे मेरी पहेली का जवाब ना देने के लिए, ये सजा तुझे मेरी पहेली का जवाब ना देने के लिए मिली है। अब ये इलेक्ट्रिक शॉक तुझे कम से कम पाँच मिनटों तक पंगु अवस्था में रखेगा और तब तक मैं पैसों सहित यहाँ से निकल चुका। आह! ये कैसे हो गया? ये इलेक्ट्रिक शॉक तो बहुत तगड़ा था। तेरे जैसे मरियलों के लिए तगड़ा होता होगा, लेकिन ध्रुव ऐसे झटकों को रोज ही झेलता रहता है। यानी अब मैं पकड़ा जाऊँगा? देख ध्रुव, तूने मेरी पहेली का जवाब नहीं दिया, लेकिन अब मैं खुद ही जवाब दे देता हूँ। जिस चीज़ के आगे इंसान हमेशा झुक जाता है, वह होता है गिरा हुआ नोट। अब यही नोट मुझे बजाएँगे। दुख तो रहेगा कि ये नोट मैं साथ नहीं ले जा पाया, पर बच गया तो ऐसे बहुत कमाऊँगा। ओह, ये सूटकेस के सारे नोट हवा में उड़ा रहा है और साथ ही साथ सबवे में घुस रहा है। मैं इसकी चाल समझ रहा हूँ। नोट! इन सौ सौ और पाँच सौ के नोटों को लूटने के लिए सबवे के रास्ते पर भारी भीड़ जमा हो जाएगी। रास्ता जाम हो जाएगा और मैं इनके, मैं इसके पीछे पीछे नहीं जा पाऊँगा और ऊपर से भी रास्ता इतना नहीं बचा कि मैं स्टार लाइन का प्रयोग करके जा सकूँ। QUIZ MASTER मुझे मौत दे गया है। बस, मुझे झक मारकर एक बात का संतोष करना पड़ेगा और वह ये कि टीटो पैसा लेकर भाग नहीं पाया। अब सबसे पहला काम पुलिस को बुलाकर लूट के इन रुपयों को जनता से वापस हासिल करना है। ध्रुव की हर खबर पर पुलिस डिपार्टमेंट तुरंत कार्रवाई करता था। हमने नौ लाख पचपन हज़ार चार सौ रुपये तो रिकवर कर लिए, पर बाकी पैसों का पता नहीं चला। मेरे ख्याल से कुछ लोग पैसे लेकर भाग निकले। उनकी रिकवरी तो असंभव है। अरे, इतना रिकवर हो गया यही बहुत है, वरना पब्लिक तो मुझे मार मारकर कब्र में भेज देती। धंधा चौपट होता सो अलग। आपने मेरी जानो आबरू बचा ली ध्रुव भाई, आप फरिश्ता हैं, फरिश्ता। फरिश्ता होता तो शैतान मेरे शैतान मेरे चंगुल से बचकर नहीं भाग पाता, पर इस बार वह अपने पते का कोई क्लू छोड़कर नहीं गया। उसे तो पूरी आशा थी कि मैं यहाँ पर आऊँगा। आखिरकार, ओह, वह क्रॉसवर्ड, उस पर काली पहाड़ी और राजा लिखा हुआ है। कहीं यही तो वो क्लू नहीं जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। मिस्टर सादिक, क्या आपके पास क्रॉसवर्ड के क्लूज हैं? वे वाक्य जो टीटो ने बना कर दिए थे। हाँ हाँ है ना, ये लीजिए। ओह, पहाड़ी शब्द का क्लू है। चुटकी बजाओ फिर लगाओ टान, एक के ऊपर एक जमाओ, वही मेरा घर है, वहीं आ जाओ। यही क्लू है जो QUIZ MASTER मुझे दे कर गया है। मुझे इसी क्लू के सहारे QUIZ MASTER टीटो तक पहुँचना है। उसने जरूर काली पहाड़ी के उस रास्ते पर ऊपर अड्डा बनाया हुआ है जो राजापुर की तरफ जाता है। राजा शब्द इसी तरफ इशारा कर रहा है, लेकिन काली पहाड़ी यहाँ से थोड़ी दूर पर। यह सफ़र स्टार लाइन पर नहीं, मोटरसाइकिल पर तय करना होगा और इसके लिए मुझे कमांडो हेडक्वार्टर वापस जाना होगा। काली पहाड़ी का मैंने चप्पा चप्पा उस वक्त छाना था जब मैं ध्वनि राज की तलाश में वहाँ पर गया था, लेकिन वह काफ़ी पुरानी बात हो गई है। अब तो वह जगह काफ़ी बदल गई होगी।
विस्तार से जानने के लिए पढ़े आवाज़ की तबाही। चैनल पर उपलब्ध है। ध्रुव भाई, शरबत तो पीते जाओ। ध्रुव का ध्यान तो कहीं और ही था, सिर्फ़ एक तरफ़ और। उस सोच की दिशा थी टीटो को कैसे सलाखों के पीछे पहुँचाया जाए। यह टीटो काफ़ी खतरनाक लग रहा है ध्रुव। कहो तो मैं और रेणु भी तुम्हारे साथ चलें। यस कैप्टन, करीम यहाँ का सारा काम संभाल लेगा। नहीं पीटर, मेरी अनुपस्थिति में तुम तीनों पर ही तो राजनगर की सुरक्षा का भार है। वैसे और वैसे भी अगर मैं अकेले QUIZ MASTER टीटो जैसे अपराधी से नहीं निपट सकता तो मुझे क्राइम फाइटिंग का काम ही छोड़ देना चाहिए। फ़िल्म, फिल्मी हीरोज की तरह अपराधियों की भी एक खास स्टाइल होती है और इस QUIZ MASTER टीटो की स्टाइल पहेलियों के सहारे अपराध करने की है। बस एक बात समझ में नहीं आ रही है, हर बार कोई ना क्लू, कोई ना कोई क्लू देकर मुझे अपना पता देने का मतलब क्या है? वह यह खतरा क्यों मोल ले रहा है? हर बार तो वो मुझसे बच नहीं सकता। खैर, इस बार इस सवाल का जवाब उससे ही पूछ लूँगा। फ़िलहाल तो ये बोर्ड बता रहा है कि मैं सही रास्ते पर जा रहा हूँ। सावधान, आगे वही है जो पीछे है, कृपया धीरे चलें। लेकिन इस पहेली का मतलब क्या है? सावधान, आगे वही है जो पीछे, कृपया धीरे चलें। आगे वही है जो पीछे है। अरे, आगे एक बैरियर लगा है, लगभग चार फुट की ऊंचाई तक। यह ज़रूर टीटो द्वारा ही लगाया गया बैरियर है। वह मुझे रोकना चाहता है। शायद वह समझता है कि मैं चार फुट की ऊंचाई मोटरसाइकिल से पार नहीं कर पाऊँगा। चाहे कुछ भी हो हो जाए, मुझे रुकना नहीं है। मुझे इस बैरियर को पार करना है और उसके लिए मुझे अपनी गति को और बढ़ाना होगा। रुकिए। ध्रुव का हाथ एक्सीलेटर पर घूम गया। और एक झटके के साथ मोटरसाइकिल हवा में उड़ती हुई छनाक बैरियर को पार कर गई। ये ये क्या? ये तो शीशा है। रास्ते में रखा हुआ है विशाल आईना। और इसको QUIZ MASTER टीटो ने पहाड़ी रास्ते के गोल मोड़ पर इस तरह से रखा था कि मुझे सड़क मुड़ती दिखने के बजाय सीधी जाती दिखाई दे। और वह चार फुट ऊँचा अवरोध शीशे के आगे इसलिए रखा गया था ताकि मैं अपने प्रतिबिंब या मोटरसाइकिल की लाइट को ना देख सकूँ। अब भाई ध्रुव, मैंने तो तुमको सचेत कर दिया था। सड़क के किनारे बोर्ड भी लगा दिया था कि सावधान, आगे वही है जो पीछे है, यानी पीछे का प्रतिबिंब आगे नज़र आ रहा है। पर तुम तो मेरी नीयत पर शक करके कूद गए। अब बताओ मैं क्या करूँ? हाँ, तुम्हारे घर वालों को खबर ज़रूर भेज दूँगा। तुमने मेरे हर केसों का बड़े ध्यान से अध्ययन किया है टीटो। तुमको यह पूरा आभास है कि किस परिस्थिति में किस तरह से कार्य करूँगा। इसलिए तुम ये भी जानते होगे कि मुझे इस खड्ड में गिराकर मारना बहुत मुश्किल है। जानता हूँ, पर तुमको मारना कौन चाहता है? बड़े दिनों बाद तो ऐसा प्रतिद्वंदी मिला है जिससे चूहे बिल्ली का खेल खेलने में मज़ा आ रहा है। अब मैं फिर भागूँगा और तुम फिर मुझे तलाश करना। स्टार लाइन के सहारे ऊपर चढ़ने में ध्रुव को ज़्यादा वक्त नहीं लगा था। इतनी देर में QUIZ MASTER टीटो उस गुफा में घुस चुका है। यही इसका घर यानी अड्डा होगा और मुझे अपना पता देने के पीछे भी इसका खास मकसद होगा। मुझे बहुत सतर्क रहना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ तक मैं जानता हूँ काली पहाड़ी के अंदर गुफाओं का एक ऐसा जाल बना हुआ है जिसके अंदर जो भी फंसा वो बाहर नहीं आ पाया।
QUIZ MASTER टीटो के घर के लिए इससे अच्छी जगह और क्या हो सकती है? रास्ता ढूंढो वाली पहेलियों की तरह उस गुफा के पेचीदा और इंसानों जैसी नसें, इंसानी नसों जैसे रास्तों में से बाहर निकलने का रास्ता एक अच्छा QUIZ MASTER ही तलाश कर सकता है। लेकिन मैं QUIZ MASTER नहीं हूँ। मुझे टीटो का अड्डा पता करने में अपनी पूरी बुद्धि का इस्तेमाल करना होगा और वह भी काफ़ी संभल कर, क्योंकि अंधेरी सुरंगें खतरनाक चीज़ों से भरी हुई हैं, जैसे ये खूनी चमगादड़ों की टोली। ये अंधेरी गुफाओं को अपना घर बनाते हैं और अपने घर में किसी का दखल बर्दाश्त नहीं करते। आगे बढ़ने के लिए इनसे इनका घर खाली करवाना ही पड़ेगा और ये काम सिग्नल फ्लेयर की तेज रोशनी आसानी से कर सकती है। अंधेरे में रहने के आदि चमगादड़ तेज रोशनी से घबरा कर बाहर भागने लगे और ध्रुव को आगे बढ़ने का रास्ता मिल गया। ओह, इस जगह से कई सुरंगें इधर उधर फूट रही हैं। टीटो इनमें से किसी एक सुरंग में गया, पर किसमें? मुझे सही सुरंग चुननी होगी, वरना अगर कहीं गलत सुरंग में घुस गया तो सारी ज़िंदगी इन गुफाओं में ही घूमता रह जाऊँगा। यहाँ बहुत अंधेरा है, स्टार टॉर्च का इस्तेमाल करना है। ओह, टीटो भी अंधेरे में तो टीटो भी अंधेरे में तो देख नहीं सकता। वह भी ज़रूर किसी किस्म के प्रकाश का प्रयोग करके ही इन सुरंगों से गुजरता होगा। और जिस सुरंग में प्रकाश प्रकाश होता रहता हो, वहाँ पर चमगादड़ों के होने की संभावना बहुत कम है। अभी चेक कर लेता हूँ। ध्रुव ने ज़मीन से एक पत्थर उठाकर एक सुरंग के अंदर, एक सुरंग की, एक सुरंग के अंदर की छत पर फेंका और दर्जनों की तादाद में चमगादड़ बाहर आने लगे। नहीं, ये वो सुरंग नहीं हो सकती। दूसरी सुरंग में पत्थर फेंकने का भी यही परिणाम हुआ, लेकिन तीसरी सुरंग से कुल दो चमगादड़ निकले। आ, मेरा ख्याल सही निकला। यही वो सुरंग है जिसमें से होकर टीटो अपने अड्डे तक गया है। आगे बढ़ते ध्रुव को एक बार फिर कई रास्तों में से एक रास्ते का चुनाव करना पड़ा, लेकिन इस बार काम थोड़ा आसान था। यहाँ का, यहाँ पर रास्ता चुनना आसान है। टीटो ने अगर यहाँ पर अपना अड्डा बना रखा है तो वह बल्ब और बिजली का इस्तेमाल अवश्य करता होगा, या फिर शायद मशाल का। परंतु हर स्थिति में जहाँ पर इंसानी निवास होता है, वहाँ पर कुछ ना कुछ गर्मी अवश्य होती है, और वह गर्मी सुरंगों के रास्ते से इधर उधर फैल रही है। और अब जब टीटो का अड्डा पास आ चुका है तो उस गर्मी को मैं महसूस कर सकता हूँ। टीटो के अड्डे की तरफ़ जाने वाली सुरंग की हवा, सुरंगों की हवा बाकी सुरंगों की अपेक्षा थोड़ी सी ज़्यादा गर्म है। और हवा की बढ़ती गर्मी बता रही है कि टीटो का अड्डा पास आ रहा है। वेलकम ध्रुव, मेरे आदमियों के अलावा इस घर में आने वाले तुम पहले मेहमान हो, स्वागत है। टीटो, कहाँ हो तुम? सामने आ जाओ, अब तुम मुझसे बचकर भाग नहीं सकते। तभी ज़ीरो वाट का एक बल्ब जल उठा और सुरंग किसी जनरेटर के कंपन से गूंजने लगी और ध्रुव के पीछे लोहे की एक मोटी चादर का अवरोध खड़ा हो गया। कौन कमबख्त भागना चाहता है? खुद भागना तो दूर, मैं तो तुमको भी भागने नहीं दूँगा। सर।
ध्रुव पलटा और उसको लगभग तुरंत ही अपनी आँखें बंद कर लेनी पड़ी। ओह, QUIZ MASTER टीटो ने अपने पूरे शरीर पर होलोग्राम स्टिकर जैसी पोशाक और खाल चढ़ा रखी और इस पर पड़ती तेज रोशनी अलग अलग रंगों में परावर्तित हो आँखों को चुंधिया रही है। हा हा हा, ओह, और वह इसलिए क्योंकि अंधेरे से अभी अभी आने के कारण मेरी आँखें रोशनी की अभ्यस्त नहीं हुई हैं। हा हा हा, बता ध्रुव, अंधेरे के बाद क्या आता है? रोशनी। ओह समझा, मुझे पहले से ही इस तरह के हमले के लिए तैयार रहना चाहिए था। गलत, तू कभी QUIZ MASTER नहीं बन सकता। अंधेरे के बाद और अंधेरा आता है। देख, छा गया ना तेरी आँखों के आगे अंधेरा। ध्रुव रोशनियों से बचने के चक्कर में वह बार बचा नहीं पाया। ता! और उसकी आँखों के आगे सचमुच अंधेरा छा गया। आह, यह इस बात का भरपूर फ़ायदा उठा रहा है कि मेरी आँखें अभी तक चौंधिया रही हैं और जब तक मेरी आँखें इसकी तरफ़ देखने लायक हो पाएँगी तब तक तो ये शायद बंद हो चुकी होंगी। एक मिनट। टन! QUIZ MASTER ने मेरे पीछे जो अवरोध खड़ा किया है उस लोहे की दीवार में मुझे इसकी परछाई नज़र आ रही है और वह परछाई इसकी इतनी कम चमक वाली है कि मैं उसकी तरफ़ देख भी सकता हूँ और उसकी तरफ़ देखकर मैं इन प्रश्न चिन्हों से बच भी सकता हूँ और टीटो पर वार भी कर सकता हूँ। धाड़! बड़ी सख्त जान है तू, हर बार मेरा वाल झेल जाता है, पर यह मेरा अड्डा है, मेरा अड्डा, और इसमें मैंने तेरे लिए कुछ खास इंतज़ाम करके रखे हुए हैं। टीटो ने एक स्विच दबाया, क्लिक, और ध्रुव का बदन हवा में उड़कर लोहे के अवरोध से जा चिपका। टन! हा हा हा, देखा ध्रुव, अब तू विद्युत चुंबक बन चुकी लोहे की दीवार में ऐसे चिपक गया है जैसे शहद में मक्खी। तुझे मैंने जब धातु की बेल्ट, ब्रेसलेट और बूट कॉलर पहने देखा था तभी यहाँ पर आकर इस कैद का इंतजाम कर दिया था। अब देख, विद्युत चुंबक की इस दीवार ने तुझे तेरी ही चीजों के ज़रिए चिपका लिया है। इतनी घटिया चाल, मेरी ही चीजों से मुझे कैद करना चाहता है टीटो। इन चीजों को मुझे खोलना आता है और एक बार ये खुल गई तो चाहे ये चिपकी रह जाएँ, मैं आजाद हो जाऊँगा। मैं जानता हूँ, इसलिए इससे पहले कि तुम तू इनको खोले मैं डबल लॉक लगा देता हूँ, मैग्नेटिक क्वेश्चन मार्क लॉक। इनको खोलना इंसान के बस की बात नहीं है, पर इसके बाद भी मैं तुझे कुछ समय देकर जा रहा हूँ, पांच मिनट। उसके बाद ये बम फट जाएगा और तेरा <laughs> काम हो जाएगा। Tick tock tick tock. इन मैग्नेटिक लॉक वाले क्वेश्चन मार्कों को तोड़ने की कोशिश में समय बर्बाद मत करना, इनको खोल पाना इंसानी शक्ति से बाहर की बात है। अब भाई मैं तो अपने चिथड़े करवाने के लिए यहाँ पर रुकूँगा नहीं, पर मैं चीटिंग भी नहीं करूँगा। जाने से पहले तुझे इस कैद की पहेली से छूटने का हल भी बताता जाऊँगा। देख, इस धमाके से तू तभी बच सकता है जब इस धमाके से पहले वह धमाका हो जाए जिससे ये गुफा तो क्या, ये शहर तो क्या, ये देश तो क्या, दुनिया हिल जाती है। टिक टॉक टिक टॉक। वह धमाका कर ले और अपनी जान बचा ले। बाय। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं super commando Dhruv की कॉमिक QUIZ MASTER के तीसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।